फ्रेंड्स, आज हम बनाने जा रहे हैं गंगौर की पूजा के लिए गुना और मठरी। तो हमें सबसे पहले 50 ग्राम गुड़ ले लेना है और इसमें थोड़ा सा पानी डालकर गर्म करने रख देना है। देखिए फ्रेंड्स, हमने गुड़ में पानी डालकर गर्म करने रख दिया है। ये गुड़ पानी में अच्छी तरह से पूरा घुल जाए तब तक हम इसे चलाएँगे। देखिए फ्रेंड, जब तक हमारा गुड़ गर्म हो रहा है तो हम आगे की सामग्री देख लेते हैं। दो कटोरी हमें आटा लेना है और आधी छोटी कटोरी तेल ले लेंगे या घी। देखिए फ्रेंड्स, हमारा गुड़ गर्म हो गया है। अब हम इस गैस को बंद कर देते हैं और थोड़ा ठंडा होने देते हैं। देखिए फ्रेंड्स, हमारा ये ठंडा हो गया। इसमें हम एक चम्मच इलायची पाउडर मिलाएँगे और इसको हम एक बोल में देखिए हम छान रहे हैं। आटे को एक बड़े बर्तन में रख लेंगे और उसमें तेल या घी मिक्स करेंगे।
करो। मैं गई
देखिए इस तरह से आप मिक्स कर लीजिए। देखिए ये हमारा अच्छी तरह से मिक्स हो गया है। अब हम इसमें गुड़ का घोल मिलाएँगे। देखिए इसे हम मिक्स करेंगे, जितना हमारा गुड़ का घोल मिक्स हो जाएगा उतना कर लेंगे। और अगर आपका बच जाए तो उसके आप मीठे फुए भी बना सकते हैं। देखिए फ्रेंड्स, ये हमारा आटा सन गया है और हमारा इतना घोल बच गया है, तो इसकी आप मीठी पूड़ी भी बना सकते हैं। चलिए फ्रेंड्स, अब हम इसे बेल लेते हैं। देखिए इस तरह से। देखिए फ्रेंड्स, इसे हम बड़े गोल में बेल लेंगे और इसकी फिर लंबी लंबी पट्टी काट लेंगे। देखिए फ्रेंड्स, ये हमारा बेल गया है। अब हम इसे काटते हैं। ऐसे छोटी छोटी पट्ट में काट लेंगे।
बोल दो ये
देखिए फ्रेंड्स, हम इसे साइड साइड से निकाल लेंगे और ऊपर से भी और नीचे से भी थोड़ी थोड़ी निकाल लेंगे। देखिए अब हम इसके गुना बनाएँगे।
कितना सुना करो।
देखिए इस तरह से गोल गोल पट्टी करके फिर इसे चिपका देंगे पॉइंट से। ये हमारा बन गया। फिर ऐसे ही नेक्स्ट भी हम सारे ऐसे ही कर लेंगे, राउंड राउंड करके इसे फिर हम चिपका लेंगे इस तरह से।
देखिए फ्रेंड्स, इसे हम थोड़ा टाइट से चिपका देंगे क्योंकि फिर हमारी कढ़ैया में ना खुल जाए, इसलिए हम इसे थोड़ा टाइट से चिपका देंगे। ये देखिए इस तरह से हम सारे गुना को अच्छे टाइट से सर्कल आकार में चिपका लेंगे। देखिए फ्रेंड्स, हमारे गुना बिल गए हैं। देखिए फ्रेंड्स, हमारे गुना बन गए हैं। अब हम आपको मठरी बनाना बताते हैं। देखिए फ्रेंड्स, अब हम मठरी को भी गुना की तरह बेल लेंगे गोल और बड़े आकार में, फिर इसके हम मठरी बनाएँगे। तो देखिए हमारे पास ये शेप था रेक्टेंगल का, आपके पास कोई भी हो शेप उस तरह से बना लेंगे। हमारे पास रेक्टेंगल रहा तो उससे बना रहे हैं। तो देखिए इस तरह से हमने इसे रेक्टेंगल शेप में काट लिया है। ऐसे ही सारे हम काट लेंगे इसे। अगर आपके पास ये शेप्स ना हो तो आप कोई भी ढक्कन या कोई भी शेप की चीज़ हो उससे आप इसे काट सकते हैं। देखिए हमने इसे काट लिया है रेक्टेंगल में, स्क्वायर रेक्टेंगल में। देखिए फ्रेंड्स, हमने इसे निकाल लिया है। अब हमारे पास जो आटा बचा है उसे हम फिर से इसी तरह बेल के बना लेंगे। देखिए फ्रेंड्स, ये हमारे गुना मठरी बन गए। अब हम इन्हें सिराने चलते हैं। देखिए देखिए फ्रेंड्स, हमने कढ़ैया में तेल डालकर गर्म होने रख दिया है धीमी आंच पर। अब इसे हम गर्म होने देंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, हमारी कढ़ैया गर्म हो गई है। हम इसे आराम से अब गुना डालेंगे। गरम होगा तो आप देख के आराम से डालिएगा। इसी तरह हम सारे डाल देंगे। देखिए फ्रेंड्स, अब हम इसे धीमी धीमी आंच पर पकने देंगे। ये मोटे हैं इसलिए हम इसे धीमी धीमी आंच पर पकने देंगे। देखिए फ्रेंड्स, हमारे ये नीचे से थोड़े से हो गए हैं तो इसे हम पलटा लेंगे चम्मच की सहायता से।
यार दो चार
देखिए फ्रेंड्स, हमने इसे चम्मच की सहायता से पलटा लिए हैं सारे। अब इसे हम धीमी धीमी आंच पर पकना ही देंगे। देखिए फ्रेंड्स, ये हमारे गुना हो गए हैं, इसे हम आराम से निकाल लेंगे। देखिए फ्रेंड्स, अब हम अपनी मठरी डालेंगे इसमें और इसे धीमी ही आंच पर पकने देंगे। देखिए फ्रेंड्स, हमने इसमें मठरी डाल दी है, इसे हम धीमी धीमी आंच पर अब पकने देंगे। देखिए ये हमारे हो गए, इसे हम पलट लेंगे अब आराम से।
देखिए फ्रेंड, इसे हमने पलटा पलटा के सेक लिया रहा, दोनों साइड से हमारे पक गए हैं। अब हम इसे निकाल लेंगे एक प्लेट में। देखिए आराम से निकालिएगा इसे।
क्यों?
गुना मठरी बन के तैयार हो गए हैं। अब इसे आप खाइए, खिलाइए और हमें कमेंट करके बताइए कैसे बने हैं और हमारे चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा।